हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। हमारे YouTube channel pm tech Science में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे कि एग्जाम बहुत नज़दीक आ गए हैं और हमारे पास कम समय है, तो कम समय में हमको कैसे तैयारी करना है, तो पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें, ठीक है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो भी आपके नोट्स हैं, जो भी आपके नोट्स हैं, अब मान लीजिए कि अगर आप पूरा अपना सिलेबस ख़त्म कर चुके हैं तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर मान लीजिए कि सिलेबस ख़त्म नहीं किए हैं तो अब हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम एक एक चीज़ को डिटेल में पढ़ें। तो सबसे बढ़िया है कि आप जो भी अपना नोट्स तैयार किए हैं, बेसिक का हो या मशीन का हो या पावर प्लांट हो या आपका जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स हो, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो, एनालॉग हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो आपका 2019 में जो एग्जाम हुआ था उसमें आपके iti से संबंधित क्वेश्चन ज़्यादा आया था, लेकिन 2021 का जो एग्जाम हुआ उसमें 2021 के जितने भी शिफ्ट के एग्जाम हुए हैं उसमें iti का तो क्वेश्चन था ही, बट उसमें कुछ polytechnic लेवल के भी क्वेश्चन हैं। तो आप उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए तैयारी करना है। आइए हम बताते हैं आपको। जैसे मान लीजिए कि आपका बेसिक हो गया, अब बेसिक में ओम के नियम से लेकर के जैसे आपका अग्निशामक है, अग्निशामक, और मान लीजिए कि आपका सिंबल है, सिंबल हो सकता है कि पूछ दे कि मतलब फैन का क्या हो गया, एग्जॉस्ट का क्या होगा, डायोड का क्या होगा, रेक्टिफायर, ट्रांजिस्टर एवं मतलब पीएनपी मतलब ईटीसी वगैरह कुछ भी मान लीजिए पूछ दे। पावर सिस्टम से क्वेश्चन पूछे, पावर प्लांट से क्वेश्चन पूछे, पूछा गया है, आ भी सकता है, इसको पूरा पावर प्लांट रिवीजन कर लें। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं और मशीन, मशीन में डीसी मोटर, डीसी मोटर और जनरेटर, जितने भी आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट है, फार्मूला है, उसको आप तैयार कीजिए, क्योंकि हमारे पास पूरा सिलेबस पढ़ने का टाइम नहीं है। तो सिलेबस से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन हैं सबको पढ़िए, सब मतलब जितने भी पॉइंट हैं पॉइंट पर फोकस कीजिए, ठीक है, पॉइंट पर फोकस कीजिए, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उस पर फोकस कीजिए। और आपको पढ़ने से पहले जितने भी आपको डाउट वाले क्वेश्चन हैं, डाउट वाले जितने क्वेश्चन हैं उसको बार बार पढ़ करके रिवीजन कीजिए, उसको बार बार पढ़ के रिवीजन कीजिए। जो चीज़ नहीं याद याद हो रहा है उसको आप लिख करके पढ़िए, फार्मूले को लिखिए। आप 10 सवाल लगाएंगे, मान लीजिए कि 10 अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाते हैं, 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाते हैं न्यूमेरिकली, तो आप इस 10 क्वेश्चन से जितने भी आप फार्मूले बार बार लिख रहे हैं, जितने भी फार्मूले लिखेंगे, उससे क्या होगा आपका कि जितने भी उससे रिलेटेड आपके फार्मूले होंगे वो सब याद हो जाएंगे। जिससे भी उससे रिलेटेड फार्मूले होंगे वो सब याद हो जाएंगे। मोटर हो, ट्रांसफार्मर हो, कोई भी हो, उसको पूरा हमको रट जाना है, क्योंकि अब एग्जाम बिल्कुल नज़दीक आ गया है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ पर देखिए आपको इम्पोर्टेंट, मतलब अगर डाउट है कि हम क्या पढ़ें तो उसमें सबसे पहले क्या करना है। जैसे आपका एग्जाम हुआ था 2019 में, तो अगर आप 2019 का पेपर उठा करके देखेंगे, 2019 का पेपर उठा करके देखेंगे तो इसमें टोटल आपके iti से रिलेटेड इसमें आपको 80% क्वेश्चन मिलेगा। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उस टाइम पेपर कुछ इजी आया था। और दूसरी बात है कि आपको करना क्या है कि 2021 के सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नोट कर लीजिए, पूरी बात ध्यान से सुन लीजिए। 2021 के जितने भी शिफ्ट में पेपर हुए हैं, जितने भी आपके शिफ्ट में पेपर हुए हैं, उन सभी पेपरों को आप डाउनलोड कर लीजिए। क्या कर लेना है, उस सभी पेपर को डाउनलोड कर लीजिए। और पेपर जितने भी, मान लीजिए कि आपका पाँच छः, जैसे इसी बार हो रहा है, आपका तीन तारीख से लेकर के ग्यारह के समथिंग पेपर है बारह तक, तो जितने भी पेपर होंगे तो मान लीजिए चार दिन पाँच दिन होगा, तो दो शिफ्ट में पेपर हुआ तो छः सात आठ पेपर होगा ना, तो उस पूरे पेपर को आप डाउनलोड कर लीजिए। पेपर को डाउनलोड करने के बाद क्या करना है कि अगर मान लीजिए कि आप आठ पेपर, आठ सेट मतलब जो पेपर है उसको डाउनलोड कर लिया, इसमें आपको क्या करना है कि आठ सेट में आपका जो technical का क्वेश्चन है, जैसे आठ सेट में आपका जो technical का क्वेश्चन है, दूसरा क्या है कि आपका computer हो गया, computer हो गया, तीसरा Reasoning और gk जीएस वगैरह जो है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है कि सबसे पहले जितने भी आपके technical हैं, क्योंकि technical इसमें जो बहुत ज़्यादा मायने रखता है डेढ़ सौ, लेकिन इन सब के बिना सिलेक्शन हमारा नहीं होता है, इन सब के बिना सिलेक्शन नहीं होता है। तो हमको computer और gk जीएस और Reasoning भी देखना है, लेकिन डेढ़ सौ में करना क्या है ये सुनिए। अब हमको करना क्या है इसमें कि यहाँ पर, हाँ देखिए, आपने मान लीजिए कि आठ शिफ्ट का पेपर डाउनलोड कर लिया, आठ शिफ्ट मतलब आठ शिफ्ट का पेपर है और आपका पेपर कितना हो जाएगा, आठ, आठ पेपर हो गया। इसको क्या करना है कि आठ पेपर को डाउनलोड करने के बाद इसको दो दिन के अंदर, दो दिन के अंदर, या आप ऐसा सोचिए कि इसको एक ही दिन में आप टारगेट रखिए, क्योंकि एग्जाम कम कम दिन है, समय नहीं है हमारे पास, तो आपको तो केवल दस दिन, पाँच दिन, तीन दिन, चार दिन, वही तो आपको मेहनत करना है जिसका मान लीजिए जिसके हिसाब से पेपर है। हमारे पास समय नहीं है, क्या करना है, आप इन सभी पेपरों को एक दिन में पूरा खत्म कर डालिए। क्वेश्चन आए या ना आए, सबको एक बार पढ़िए और उसमें देखिए कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। सबसे पहला चीज उसमें नोटिस क्या करना है, ये देखना है कि किस सब्जेक्ट से सभी में सबका एनालिसिस करना है, जितने भी पेपर हुए सभी पेपरों का एनालिसिस करना है। अब इसमें देखना है कि किस सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चन आया है, किस सब्जेक्ट से मैक्सिमम क्वेश्चन आया है, सभी पेपरों का देख लेना है। और उस पेपर में देखने के बाद सभी पेपरों का आठ पेपर का आठ सेट बना लीजिए और उसमें जितने भी आपके क्वेश्चन आए हैं तो उसमें आप एक चीज नोटिस करेंगे कि आठ पेपरों में से छह पेपर सेट का ऐसा होगा कि वो किसी न किसी सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चन मैच करेगा। तो उससे रिलेटेड जो भी आपका बेसिक चीज अगर छूट गया है, नहीं पढ़े हैं, तो आप उसको पूरा कर लीजिए। कम से कम अगर आप निन्यानवे परसेंट मान करके चलिए कि इसको अगर टारगेट बना करके इन सभी को बेसिक पावर, इलेक्ट्रॉनिक, डिजिटल जो भी आपका चीज है अगर उसको आप तैयार कर लेते हैं, सिंबल वगैरह ऑल इन वन सब कुछ, तो ये मान करके चलिए कि आपका सिलेक्शन होना निश्चित है। तो अगर आप इतना फॉलो करते हैं तब, यदि आप फॉलो नहीं करते हैं, अगर आप ये सोचते हैं कि चलिए हम पूरा सिलेबस पढ़ चुके हैं और एक ही दिन हम एग्जाम दे देंगे, नहीं। होता क्या है कि एक ही दिन अगर मान लीजिए कि आपको सब कुछ आता हो, मतलब आप मान लीजिए कि मोटर है या जनरेटर है, आपने पूरा मोटर जनरेटर सब तैयार करके बैठे हैं, होता उसमें ये है कि देखिए क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं और आपको आपके आपके नोट्स के अनुसार नोट्स के अनुसार सब कुछ, मान लीजिए कि एक चैप्टर जैसे मान लीजिए कि ट्रांसफार्मर है और ट्रांसफार्मर का सारा चीज आपको पता हो, लेकिन जब एग्जाम होता है, एग्जाम में बैठने के बाद पता चलता है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन आप उसका आंसर जानते हैं, लेकिन जो पेपर में उसका जो लैंग्वेज आएगा उसको आप समझ नहीं पाएंगे। आपको उसका आंसर पता रहेगा लेकिन आप उसको क्या करेंगे, गलत निशान लगा देंगे। इसलिए आपको ऑब्जेक्टिव हल कराया जाता है, हल करना पड़ता है सब कुछ जानते हुए भी। इससे ये फायदा होता है कि आप उससे प्रैक्टिस करके प्रैक्टिस करके आप सारी चीज समझ जाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप किसी भी Mock test या किसी के भी माध्यम से आप डेली आप एक सेट, दो सेट, तीन सेट आप डेली आप पेपर दीजिए, इसका बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। उसमें तरह तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। ऐसा कुछ होता है कि जिसका आपको कॉन्सेप्ट पता ही ना हो, और इतना आप क्वेश्चन कर लेते हैं कि आपको सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन ऐसे ही तैयार हो जाते हैं बिना कॉन्सेप्ट का, भले फार्मूला ना याद रहे, कुछ रट्टा टाइप का। इसका बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। ठीक है, तो बस ज़्यादा हम वीडियो लॉन्ग नहीं बनाएंगे, यहीं तक ख़त्म करते हैं अपनी बात को। और इस बात पर अमल करके ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा, आपको बेनिफिट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और सब जितने भी आपके स्टूडेंट हैं, दोस्त हैं, सबके पास वीडियो ही जाए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना ना भूलें। बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।